हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी Dhanu Rashi या धनु लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा ही है कि ब्रह्मांड का सबसे ताकतवर ग्रह आपके साथ है, दूर होंगी समस्याएं, रंक को भी राजा बनाएंगे शनिदेव। ये कैसे होगा, कब होगा, ये हम विस्तार से जानेंगे। और साथ में हम जानने वाले हैं कि आपने जनवरी से लेके जब से शनि का राशि परिवर्तन हुआ और ये अपनी राशि मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में विराजमान हुए, तब से आपने हजारों वीडियो देखे होंगे कि आपके साथ ऐसा होगा, शनि ऐसा रिजल्ट देंगे, वैसा रिजल्ट देंगे, और भी बहुत सारी बातें आपने आपने सुनी होगी, परंतु वो घटित नहीं हो रहा कहीं ना कहीं। और आपको लग रहा है ये सब वीडियो में झूठ बताया जा रहा है, ये सब वीडियो का कोई मतलब नहीं है। परंतु हम विस्तार से जानेंगे आपके साथ यदि घटित नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, और जिनके साथ ये घटित हो रहा है तो क्यों हो रहा है, विस्तार से हम जानने वाले हैं। क्योंकि शनिदेव अभी तक वक्री थे, पहले तो इन्होंने राशि परिवर्तन किया जनवरी में और कुंभ राशि में प्रवेश करके अपनी मूल त्रिकोण राशि में और आपके तृतीय भाव में विराजमान हो गए और आपके द्वितीय भाव के भी अधिपति शनिदेव हैं। और यहाँ पर तृतीय भाव में विराजमान होके ये आपके पंचम भाव में दृष्टि डाल रहे हैं, साथ में आपके भाग्य में भी दृष्टि डाल रहे हैं और आपके व्यय में भी दृष्टि डाल रहे हैं। तो ये आपके पांच भावों को प्रभावित कर रहे हैं। तो कैसा रिजल्ट अब देंगे, क्योंकि शनिदेव अभी तक वक्री थे, अब ये 4 नवंबर 2023 को मार्गी होने जा रहे हैं। <clears throat> तो अब शनिदेव क्या रिजल्ट देंगे और अभी तक क्यों नहीं दिए थे, ये सब हम जानेंगे। तो शनिदेव अभी आपके जीवन में बड़े बदलाव करेंगे। वो कैसे कि आपके अंदर जो आलस्य था उसे दूर करेंगे और आपके अंदर स्फूर्ति, ऊर्जा ऐसी बनेगी जिससे आप हर एक काम को बड़ी शीघ्रता के साथ, बड़े लगन के साथ करेंगे, जिससे आपके काम बनने वाले हैं। यदि आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे या जॉब में कहीं ना कहीं आपका नुकसान हो रहा था, फाइनेंस की समस्या थी, अब उसे दूर करेंगे। आपके बैंक बैलेंस में शनिदेव वृद्धि करेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। कहीं ना कहीं जो भाग्य का साथ नहीं मिल रहा था, अब भाग्य का भी साथ मिलने वाला है। साथ में धन आता तो था पर रुकता नहीं था, तो अब धन रुकेगा भी, पैसा रुकने भी वाला है। और जो लोग संतान के प्रति कहीं ना कहीं चिंतित थे, संतान के व्यवहार से खुश नहीं थे, अब संतान का व्यवहार भी आपके अनुकूल होगा और आपस में प्रेम, प्रेम बढ़ेगा।
और विशेषकर विद्यार्थियों के लिए अभी तक वो बहुत कोशिश करते थे पर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा था, अब पढ़ाई में मन लगेगा विद्यार्थियों का। और लव पार्टनर के लिए भी ये समय अच्छा रहने वाला है, आपस में मेल जोल होने वाला है। साथ में देखा जाए तो जो लोग कोर्ट कचहरी के मामले से बहुत ज़्यादा परेशान थे, उन लोगों को भी अब कोर्ट कचहरी से छुटकारा मिलने वाला है, विजय प्राप्त होने वाली है। और अधिक खर्च की वजह से भी आप यदि परेशान थे, क्योंकि पैसा जैसे मैंने बताया कि आता था पर इतना ज़्यादा खर्च हो जाता था कि मालूम ही नहीं पड़ता था कि आया पैसा। साथ में लोगों को नींद से संबंधित समस्याएं और मानसिक टेंशन बहुत ज़्यादा बना हुआ था। इसके अलावा यदि घर में कलह का वातावरण था, भाई बंधुओं का सहयोग नहीं मिल रहा था, छोटे भाइयों से वाद विवाद हो रहा था, घर के सदस्यों के साथ वाद विवाद हो रहा था, ऐसा लग रहा था कि अपने ही पराये हो चुके हैं, तो अब पुनः शनिदेव की कृपा से आपके अपने आपके साथ खड़े होंगे। आपके वाणी से कहीं ना कहीं ऐसी बातें निकल जाती थी इससे वाद विवाद होता था, आपके शत्रु बन रहे थे, अब वो आपका सहयोग करेंगे, शत्रु बाधा भी दूर होने वाली है। तो प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो ये बहुत बड़े परिवर्तन शनिदेव करने वाले हैं। परंतु यहाँ समझने वाली बात यह है कि जैसे मैंने कहा पहले कि आपने बहुत सारी वीडियो देखी और कुछ हुआ नहीं, तो आपको ये भी लगेगा कि आपने ये वीडियो अभी देख रहे हैं तो इसमें भी बताया जा रहा है पर ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। ये सम, ये समझना बेहद ज़रूरी। आइए तो देखिए, इसमें समझने वाली बात क्या है, कैसे आप समझ पाएंगे कि हाँ ऐसा होगा या नहीं होगा। यहाँ पर आप अपनी जन्म कुंडली उठाइए और देखिए कि शनिदेव की स्थिति क्या है। क्या कोई वो अच्छे भाव में बैठे हैं, वो कोई अच्छी राशि में बैठे हैं, उनकी स्थिति यदि बढ़िया है, वो शश नामक राजयोग बना रहे हैं, किसी शुभ ग्रह से दृष्ट हैं, शुभ मध्यत्व में हैं, तो वो आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। उच्च के हैं तो अच्छे रिजल्ट देंगे। परंतु वो कहीं ना कहीं यदि पीड़ित हैं, वो चाहे नीच के हों, शत्रु भाव में बैठे हों या त्रिक भाव में बैठे हों, तो वो कहीं ना कहीं आपको उतने अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाएंगे। तो प्रिय दर्शकों, यहाँ पर यही समझने की बात होती है कि जिस भी ग्रह, खाली ये तो शनिदेव की हम बात कर रहे हैं, बाकी वीडियो भी जैसे मैंने कहा आपने हज़ारों वीडियो देखी होंगी, पर हज़ारों वीडियो देखने के बाद लगता है कि हाँ उतना जितना बताया जा रहा है <clears throat> उतना घटित नहीं होता है।
तो जब भी कोई वीडियो देखिए तो अपने जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति जरूर देख लीजिए। अब यहाँ पर यह भी समझने वाली बात है, संभव है कि जन्म कुंडली में शनिदेव की स्थिति बहुत अच्छी हो, परंतु दूसरे और अन्य दुर्योग बने हों। अब जैसे केंद्रुम योग बहुत सारी कुंडलियों में कम ही मिलता है, पर कुछ कुंडलियाँ ऐसी होती हैं कि मिल जाता है। कहीं ना कहीं राहु के वजह से कोई पीड़ित है, कोई अन्य ग्रहों से कहीं ना कहीं पीड़ित है। तो यदि और भी अन्य दुर्योग है उनका भी प्रभाव आपको प्राप्त होता है। इसीलिए आप अपने जन्म कुंडली का विश्लेषण यदि आप ठीक है, आप हर समय नहीं करवा सकते क्योंकि ग्रहों के परिवर्तन तो बहुत सारे होते ही रहते हैं, परंतु आप या तो साल में जैसे 2023 पूरा होने जा रहा है, 2024 आने वाला है, तो अपने वार्षिक विश्लेषण करवा सकते हैं कि 2024 में क्या स्थिति रहेगी आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की और उसका क्या प्रभाव होगा, ये आप जान सकते हैं। दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। या तो आप अपने यदि हर साल नहीं करवा सकते हैं, वैसे तो हर साल करवाना चाहिए, जैसे अब हमारे शरीर के लिए हर वर्ष हेल्थ चेकअप कर, करवाना श्रेष्ठ होता है, क्योंकि आगे कोई बीमारी यदि हो रही है, जन्म ले रही है, हमको पहले ही पता चल जाए तो हम उसका इलाज कर सकते हैं, तो हमें छुटकारा मिलेगा। उसी तरह जन्म कुंडली है कि भविष्य में यदि कोई ग्रह स्थिति ऐसी बन रही है जिससे आपको नुकसान हो सकता है, आपको तकलीफें आने वाले समय में आने वाली हैं, तो उन्हें हम पहले से जान समझ के और उपाय कर सकते हैं, संभल सकते हैं। जब हमको पता होता है कि ऐसी ऐसी स्थिति है तो उसे हम काफ़ी हद तक जो है तो बेहतर उस स्थिति से निकलने के लिए कुछ न कुछ बेहतर करते हैं और उस स्थिति से निकल जाते हैं। तो आप ये करा सकते हैं। और साथ में प्रिय दर्शकों, अब हम जान लेते हैं उपाय। उपाय के रूप में एक तो आप शनिदेव के मंत्रों का जप कर सकते हैं। आपसे जो भी मंत्र बनता हो, जैसे कि एक यही मंत्र है कि प्राम प्रीम प्रोम सा शनि नमः, एक ये भी मंत्र है शनिदेव का, तो इसका जप कर सकते हैं, या तो अन्य मंत्र जो भी बनते हों, कम से कम एक माला, ज़्यादा से ज़्यादा जितना जप सके। इसके अलावा शनि चालीसा का पाठ कर सकते हैं और हनुमान जी की भी आराधना कर सकते हैं, इससे भी शनिदेव अच्छे रिजल्ट देते हैं। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात और भी कि आप सत्कर्म करके, सत्य के मार्ग में चल के, आलस्य को त्याग करके और कर्म करें और लोगों की हेल्प करें, लोगों को इंडिपेंडेंट बनाएं। इंडिपेंडेंट बनाने का मतलब ये है, हेल्प करने का मतलब ये है कि लोगों को कुछ देना नहीं है, उनको इतना सामर्थ्यवान बनाना है। जैसे मान लीजिए कोई आपसे पैसा लेने आ रहा है तो उसको आप पैसा ना देकर उसको एक रास्ता बता दीजिए, उसको एक कुछ माध्यम बता दीजिए जिससे वो खुद पैसा कमा सके, उसको मांगना ना पड़े।
तो इससे शनिदेव बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि शनिदेव सत्य के, न्याय के देवता हैं और कर्म के देवता हैं। तो जो व्यक्ति कर्म करता है, आलस्य नहीं करता, जो सत्य के मार्ग में चलता है, लोगों की हेल्प करता है, तो शनिदेव उसके अनुकूल होते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये उपाय करें और अपने जीवन में हमेशा सतमार्ग का चुनाव करें। तो प्रिय दर्शकों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।